तो गैस जब भी हम 17 से 25 साल की एज के अंडर में होते हैं तो इस दोरान हमारे हाथों हमारा पूरा करियर दाओं पर लगा हुआ होता है मतलब यही एज हमारी यह डिसाइड करती है कि यंग एज के बाद हमारी पूरी जिंदगी कैसे बीटने वाली है एक अच्छी और खुशाल लाइफ या फिर एक एसी लाइफ जिसमें पूरी जिंदगी हम अपने आपको सिर्फ कोशते रहें यह सोशते हुए कि कास मुझे उस एज में अकल आ जाती तो आज मेरी लाइफ कुछ और ही होती विल यह इस वीडियो का पार्ट टू है जो कि सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की डिमांड पर है और पिछली वीडियो की तरह इस वीडियो में भी मैं आपके साथ कुछ एसी बाते शेयर करने वाला हूँ जो कि इस एज ग्रूप के लोगों को जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन्ट है कुछ एसी मिस्टेक्स जो कि इस एज ग्रूप के लोग अकसर जाने अन जाने में कर जाते हैं जिसका पच्थावा उनको उनकी पूरी लाइफ टाइम तक हो सकता है अब ये एक ऐसी चीज है या फिर के लोग एक ऐसी बिमारी है जो इस एज ग्रूप में बिलकुल कॉमन है अपने आपको दूसरों से कमपैर करने की आदत फिर चाहे वो दूसरे के looks को लेकर हो personality को लेकर हो money को लेकर हो या फिर अपनी body के color को लेकर हो कोई अगर दिखने में हमसे ज़ादा अच्छा हो तो हम उसको देखकर money-man दुखी हो जाते हैं क्यों? क्योंकि हम वैसे नहीं है या फिर अगर कोई बहुत जादा अमीर होता है तो उसको भी हम खुद से compare कर डालते हैं ये सोचते हुए कि काश इसके जैसी life मेरी भी होती अब हो सकता है आप मेंसे कुछ लोग शायद ये सोच रहे हो कि इसमें क्या problem है करते हैं तो करते हैं बट इससे problem आपके बाहर नहीं आपके अंदर create होने लगती है क्योंकि जब भी हम किसी दूसरे को अपने आप से compare कर रहे होते हैं तो उससे कहीं न कहीं हमको अपने आप में बुराईयां दिखनी शुरू हो जाती है हमको ये लगने लगता है कि हमारे अंदर बहुत सारी कमिया है इसका नतीज़ ये होता है कि हम आगे चलकर अपना self confidence पूरी तरह खोचुके होते हैं जिस वज़े से in future कुछ बढ़ा करना तो क्या एक stable life जीना भी आपके लिए मुश्किल हो जाता है क्योंकि आपको खुद पर भरोसा ही नहीं होता अगर हमको इसी age से ही काम्याब होने की शुरुआत करनी है तो सबसे पहले हमें इस comparison की बिमारी को overcome करना होगा और ये हम कैसे कर सकते हैं इसके बीच के difference को जानकर क्योंकि comparison एक तरह से नहीं दो तरह से होते हैं actual comparison और virtual comparison actual comparison यानि कि जो हमें दिख रहा है वो actual में है कोई अगर गोरा दिख रहा है तो वो naturally गोरा है कोई अगर अमीर दिख रहा है तो इसके लिए उसने पहुत सालों तक मेहनत की है और आज वो अमीर है तो actual comparison comparison नहीं एक reality है इसमें जलस फिल करने की वजाए हमें जितना जल्दी हो सके उनको as it is accept कर लेना चाहिए जैसे वो दिख रहे हैं वैसी ही उनकी life है लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि उनकी life बिल्कुल perfect है हो सकता है वो किसी और तरह की problem को face कर रहे हो जो आपको न दिख रही हो जो हर एक कोशिश करते हैं अपना आपको rich और good looking दिखाने की पर यही लोग अगर आपको कहीं reality में दिख जाएं तो उनके असली look को देख कर आप शायद उनको पहचानने से भी इंकार कर दो क्योंकि virtually हर कोई अपना best दिखाने की कोशिश करता है इतना best जितना वो actual में है भी नहीं example के तुरू अगर मैं आपको बताऊं तो मान लीजिए आप अपने फोन में अपनी पांच फोटोस क्लिक करते हो जिन मेंसे चार तो बेकार आती हैं बट पांच वी बहुत जादा अच्छी आती है तो आप बागी लोगों को अपनी कौन सी फोटो दिखाना जाता पसंद करोगे उन चार में से कोई एक या फिर वो पांच वी जो की एकदम best आई है obviously वो पांच वी फोटो जिसमें आप अच्छे दिख रहे हो पर जिनमें आप अच्छे नहीं दिख रहे हो वो चार फोटो भी आप ही की हैं जिनको आप बागी लोगों से छिपा देते हो तो जैसा आप करते हो बागी लोग भी exact वेसा ही करते हैं अब इन लोगों से आप अपने आपको अगर compare करने लग जाओगे तो उनका तो कुछ नहीं पिगड़ेगा बट आपका self confidence पूरी तरह खतम हो जाएगा तो make sure आप इस virtual comparison को अभी खतम कर दें आप जैसे भी हो अपने लिए बिल्कुल perfect हो जैसा कि मैंने वीडियो के starting में ही आपको बताया कि ये age हमारा एक ऐसा time होता है जिसमें हमारा आने वाला पूरा career दाओ पर लगवा होता है इसमें जितना ज़्यादा आप अभी मेहनत कर लेते हैं उतने ही अच्छे results आपको future में मिल पाते हैं लेकिन एक और चीज जो कि इस age में मेहनत करने से भी कहीं ज़्यादा important है जो कि है guys risk लेना risk लेना अपने life के लिए अपने आपको काम्याब बनाने के लिए क्योंकि यही age एक best time period होता है ज़्यादा से ज़्यादा risk लेने का बट इस age में भी लोग risk लेने से बहुत डरते हैं वो एक plan तो अपने mind में ज़रूर सोच कर रखते हैं पर कहीं न कहीं उनको ये लगता है कि अगर हमारे ये plan fail हो गया तो बहुत बुरा हो जाएगा और इसी वज़े से वो अपना अगला step उठाने से पहले ही पीछे हट जाते हैं अब आप अपना mind लगा कर ज़रा ये सोचिए कि आपके पास अभी खोरने के लिए है ही क्या कोई करोणों की property बिलकुल नहीं बहुत सारा पैसा नहीं वाइफ और बच्चों को टाइम ना दे बाने का डर अभी तक तो नहीं तो हम आखें डरते किसलिए हैं नहीं हमारे उपर अभी कोई family की responsibility है और नहीं इतना जादा कोई burden इस age में आप enough capable हैं अपने future को secure करने के लिए वोस plan पर काम करने के लिए जो आगे चलकर आपको success की और ले जाए क्योंकि एक बार अगर ये age आपके हाथों से निकल गई तो आपके उपर इतनी जादा responsibilities आ जाएंगी कि आप चाहकर भी कोई अगला step ले ही नहीं पाओगे because अब आपके पास risk ना लेने की धेरो वज़े होंगी अब ये तो हमको पता चली गया है कि काम्याब होने के लिए risk लेना बहुत ज़रूरी है पर अगर आपको यही clear नहीं होगा कि आपको एक proper goal setting कैसे करनी है ताकि ये risk का level और कम हो पाए तो unfortunately यही सोचते रेने में आप अपना पूरा time निकाल दोगे फिर आगे चल कर या तो बहुत देर हो चुकी होगी या फिर जल्द बाजी में आपको ऐसा goal set कर लोगे जो कि एक short term के लिए भी नहीं टिक पाएगा तो make sure इसी age में आपको ये clear कर लेना है कि आपका future goal क्या होने वाला है ताकि आपका सिर्फ सोचते रेने में ज़्यादा time waste ना हो और इन goals को हम बहुत ही smart तरीके से set कर सकते हैं केसे इसका जवाब इसी smart word में चिपा हुआ है specific, miserable, achievable, relevant and timeline सबसे पहले तो आपको एक notebook लेनी है और उसमें at least 5-10 ऐसे goals को add करना है जिनमें आप interested हो और future में आप उनको achieve करना चाहते हो फिर उन goals को आपको इन points के साथ match करना है जो match कर जाते हैं वही goals आपका future हो सकते है आपका goal specific होना चाहिए अगर आपने goal में ये add किया है कि मैं बहुत अमीर बनना चाहता हूँ तो ये आपका एक specific goal नहीं है उसके लिए आपको ये exact clear होना चाहिए कि आपको कितना अमीर बनना है क्या आपको मंतली 50,000 रुपे कमाने है या फिर एक लाग और इतने पेसे कमाने के लिए आप काम क्या करने वाले है नमबर टू measurable आपका goal measurable होना चाहिए यानि कि जो भी goal आपने set किया है उसमें आपको ये पता होना चाहिए कि आप अभी अपने goal से कितना दूर है क्या आप पहली बार उस goal पर काम करने जा रहा है या फिर already आपको उस field में थोड़ी बहुत knowledge है इसे के साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये एक short term goal है या फिर एक long term goal जिस भी goal को आपने अपनी notebook में add किया है क्या सच में आप उस goal को पूरा कर सकते हैं क्योंकि अगर आपका future goal Bill Gates से भी ज़दा अमीर बनने का है तो हो सकता है ये short term में आपको एक positive feeling भी दे दे पर इतना बड़ा goal achieve करने के लिए आपके पास को special plan नहीं होगा जिससे आप demotivate होकर वहीं give up कर दोगे आपका goal एसा होना चाहिए जिस पर आपका पूरा भरोसा हो कि येस आप उसको achieve कर सकते हैं आपको इसी के साथ ये भी analyze करना होगा कि जिन goals को आपने add किया है वो आप खुशी से करने जा रहे हैं या फिर आपने किसी से ये सुन लिया है कि भाई इस field में बहुत ज़्यादा scope है हो सकता है आपने कुछ ऐसे goals को भी add कर लिया हो जो आपके लिए बने ही नहीं है फर इक्जांपल आप कोई business करना चाते हैं और उसके लिए आपके बड़े plans हैं पर तब ही कोई दोस्त आपके कानों में ये बात डाल दे के भाई उस company में अगर तुमारी job लग गई तो 50 से 60 हजार रुपे महीना कमाऊगे तुमारी life set हो जाएगी अब इसमें ना तो आपका कोई experience है और ना ही कोई interest तो make sure कोई ऐसा goal होना चाहिए जो आपको करने में अच्छा भी लगता हो और जिसमें आपका interest भी हो नमबर 5 timeline आपको उस goal की एक timeline set करना आना चाहिए कि कितना time लग सकता है आपको उस goal को achieve करने के लिए एक साल, दो साल, चार साल या फिर कुछ महीने इस से आपके उपर ये responsibility आ जाएगी कि आपको इस time के अंदर अपने goal को achieve करना है तो ये थे guys कुछ ऐसे life lessons जो आपको अपनी इस age में जरूर पता होने चाहिए लाइक और शेयर कीजिए अगर ये वीडियो आपको जरा भी useful लगी हो तो एंड मुझे और भी जादा connected रहने के लिए आप मुझे इंस्टेग्राम पर भी follow कर सकते हैं तो मैं मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार